नमस्कार, मैं हूं वैभव नाथ शर्मा और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Astro Vastu Remedies. दोस्तों, आज हम लोग बात करने जा रहे हैं कि आपकी जीवन समस, जीवन में समस्या कोई भी हो, कैसी भी बाधा हो, कैसा भी विघ्न आ रहा हो आपके काम में, फिटकरी के जो टोटके मैं आपको बताने जा रहा हूं ये आपकी समस्याओं से तुरंत आपको मुक्ति दिलाएंगे और आपको जीवन में बड़ी सफलता प्राप्त करने में सहायता करेंगे। जीवन में कई तरह की समस्याएं हो सकती हैं, जैसे स्वास्थ्य खराब होना, परिवार में अशांति होना, धन की कमी होना, या सारे प्रयास करने के बावजूद भी बिजनेस ठीक से ना चलना, कार्य में समय-समय पर विघ्न और बाधाओं का आना इत्यादि। इस तरह की सभी समस्याओं से बचने के लिए या इन्हें समाप्त करने के लिए कुछ आप बहुत आसान, बहुत प्रभावशाली, बहुत ही चमत्कारी उपाय कर सकते हैं जो आपको बहुत बड़ी सफलता भी दिलाते हैं बाधा को दूर करने के साथ-साथ। तो क्या है पहला उपाय, आइए जानते हैं। अगर किसी व्यक्ति को बहुत डरावने सपने आते हो, नींद में व्यक्ति चौंकता हो बार-बार, तो फिटकरी का ये उपाय आपको उस व्यक्ति को बहुत अच्छा समाधान दे सकता है। आपके नींद में डरने और चौंकने की समस्या से आपको मुक्ति दे सकता है। करना यह है कि बिस्तर के नीचे काले कपड़े में फिटकरी का टुकड़ा, जो बाजार में समान वेट के और साइज के फिटकरी आते हैं जो जेंट्स शेव के बाद लगाते हैं, तो उसको ले आइए, उसको नीचे डालेंगे गद्दे के, तो गद्दा ऊपर नीचे भी नहीं होगा। नहीं तो अगर पत्थर वाली फिटकरी लाएंगे तो उससे सोने में दिक्कत होगी, वो गद्दे के नीचे से चुभेगा, गद्दा भी खराब करेगा और आपको असुविधा भी करेगा। तो समान वजन के दो ले आइए और उसको दोनों अलग-अलग काले कपड़े में बांध करके एक सिर की तरफ एक पैर की तरफ गद्दे के नीचे डाल दीजिए। इससे बुरे स्वप्न आना बंद हो जाते हैं, साथ ही नींद में चौंकने की जो समस्या होती है उससे मुक्ति मिल जाती है। अगर छोटे बच्चे नींद में डरते हैं तो किसी मंगलवार को या रविवार को फिटकरी का एक टुकड़ा बच्चे के सिरहाने रख दें। रात में बच्चे को सोते समय बुरे स्वप्न नहीं आएंगे और न ही बच्चा नींद में चौंक के डरेगा और रोएगा। दूसरा उपाय है व्यापार में उन्नति और बरकत के लिए। किसी दुकान या प्रतिष्ठान के मुख्य द्वार पर काले कपड़े में फिटकरी बांध करके करीब 200-250 ग्राम के आसपास फिटकरी बांध करके अगर लटका दिया जाए तो व्यापार में बरकत होती है। यह उपाय मंगलवार या शनिवार को आप करेंगे तो फायदा अवश्य मिलेगा। तीसरा उपाय है फिटकरी के जल का, फिटकरी के पानी का उपाय। परिवार के सदस्यों में झगड़े बहुत ज्यादा होते हों, परिवार का मुखिया रात्रि को अपने पलंग के नीचे एक लोटा पानी रख दे और सुबह गुरु मंत्र अथवा इष्ट मंत्र के नाम का उच्चारण करते हुए वह जल पीपल में डाल दे तो इससे पारिवारिक कलह क्लेश दूर होते हैं और घर में शांति होती है।
चौथा उपाय है फिटकरी का कटोरा रखने का। बाथरूम में फिटकरी से भरा हुआ कटोरा रखें। हर पंद्रह दिन पे या एक महीने में या अगर किसी जगह पे नेगेटिविटी ज़्यादा है तो वहां आपको हफ्ते में भी बदलना पड़ सकता है। इस फिटकरी को आप बदलते रहें हफ्ते, पंद्रह दिन या एक महीने में, जैसी जहां पर नकारात्मकता हो। आसपास की ये कटोरा आसपास की नकारात्मक ऊर्जाओं को अपने अंदर समाहित कर लेता है और उस जगह को बहुत पॉजिटिव, बहुत शुभ ऊर्जा से परिपूर्ण करता है। इसी तरीका, इसी तरीके से पांचवा उपाय है आपके मकान में कमरे की खिड़की, दरवाजा या बालकनी ऐसी दिशा में खुलें जिस ओर कोई खंडहर नुमा मकान स्थित हो। अगर ऐसा कुछ होता है या वहां कोई उजाड़ जमीन या प्लॉट पड़ा हो या फिर बरसों से बंद कोई मकान हो, उस तरफ अगर आपका कोई खिड़की दरवाजा खुल रहा है या अगर आपके खिड़की दरवाजा जिस तरफ खुलता है उस तरफ कोई शमशान या कब्रिस्तान स्थित हो तो वो बहुत ही शुभ माना गया है वास्तु में। ऐसे मकान में सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह सुनिश्चित करने के लिए किसी शीशे के पात्र में, शीशे के बाउल में या प्लेट में कुछ छोटे टुकड़े फिटकरी के आप वहां खिड़की के आसपास रखें और कुछ टुकड़े जो है खिड़की के ऊपर भी आप रख सकते हैं या बालकनी के आसपास भी खुली जगह पे भी आप फिटकरी के रख सकते हैं और उन्हें हर पंद्रह दिन में या एक महीने में आपको बदलते रहना चाहिए। तो जो दूसरी तरफ से चाहे शमशान है, कब्रिस्तान है या कोई खंडहर नुमा मकान है, कोई मकान दुर्घटनाग्रस्त है, किसी में आग लग गई थी या कुछ ऐसा मकान है जिसकी परछाई आपके घर की तरफ पड़ रही है या आपकी मजबूरी है उधर खिड़की वगैरह खोल के रखना, तो उधर से जो निगेटिविटी आ रही है उसको रोकने के लिए फिटकरी आपके घर के अंदर जो आपने खिड़की के आसपास रखा या बालकनी की तरफ रखा, बहुत अच्छा काम करता है। उधर से आ रही नकारात्मक ऊर्जा को, निगेटिविटी को वो बहुत आसानी से रोकता है। इसके अलावा 50 ग्राम फिटकरी का टुकड़ा घर के प्रत्येक कमरे में तथा कार्यालय के किसी कोने में रख दें, वहां का वास्तु दोष काफी हद तक कम हो जाता है। फिटकरी का ये एक बहुत चमत्कारी उपाय है। इसी तरीके से जिस व्यक्ति को नजर लग गई हो उसे लिटा करके फिटकरी का टुकड़ा सिर से लेके पांव तक सात बार उतारें। ध्यान रहे कि हर बार सिर से पांव तक ले जाकर के टुकड़े को तलवे से लगा करके फिर सिर की तरफ से आप घुमाना शुरू करें। इस फिटकरी के टुकड़े को आग में आप उसके बाद डाल दें। उतारने के बाद आप अग्नि में इसको डाल दें। जैसे जैसे वह फिटकरी आग में जलती जाएगी वैसे वैसे बुरी नजर का जो प्रभाव है वह समाप्त होता जाएगा। धन प्राप्ति के लिए फिटकरी का उपाय। रोज रात को सोते समय अपने दांत फिटकरी से साफ करेंगे तो धन लाभ होगा। इसके अलावा आप कभी-कभार फिटकरी के पानी से स्नान भी कर सकते हैं। फिटकरी के जल से मुंह को साफ करना, दांत को साफ करना, ये लाल किताब का बहुत ही चमत्कारी उपाय बताया गया। इससे बुध मजबूत होता है। बुध का जो कुंडली में दोष होगा, जिसकी कुंडली में बुध खराब होगा, अगर वो व्यक्ति करेगा तो उसको तो ज्यादा फायदा मिलेगा। सामान्य रूप से भी इस उपाय को करने से धन लाभ मिलता है, क्योंकि ज्योतिष में बुध को विद्या बुद्धि के साथ साथ व्यापार का और स्वास्थ्य का कारक भी बताया गया। तो आपका व्यापार भी इससे उन्नति को प्राप्त करता है, स्वास्थ्य भी आपका अगर कुछ खराब चल रहा है, कोई रोग बीमारी से आप ग्रस्त है, तो उससे भी आपको मुक्ति मिलती है।
इसी तरीके से कारोबार में, व्यापार में वृद्धि का जो टोटका बताने जा रहा हूं, ये भी बहुत अच्छा काम करता है, ध्यान से सुनिएगा। पांच टुकड़े फिटकरी, छह नीले फूल और एक, और एक जो है कमर में बांधने वाली चमड़े की बेल्ट नवमी के दिन देवी के मंदिर में आपको चढ़ाना चाहिए। दशमी के दिन बेल्ट किसी कन्या को आप दान दे दें। नीले फूल बहते हुए जल में आप प्रवाहित कर दें और फिटकरी के टुकड़े को उठा करके संभाल करके आप रख लें। अगर आप जब भी इसके बाद इंटरव्यू देने जाएं तो ये फिटकरी के टुकड़े को अपने साथ लेकर के जाएंगे तो आपको बहुत अच्छी सफलता मिलेगी। अगर आप व्यापारी हैं तो इस फिटकरी के टुकड़े को ला करके आप अपने कैश बॉक्स में रख सकते हैं, या जब आप किसी बहुत इंपॉर्टेंट डील के लिए जाएं, बिजनेस डील के लिए जाएं, तब इस फिटकरी के टुकड़े को आप अपने साथ लेकर के जाएं तो आपको सफलता बहुत अच्छी मिलती है। इसी तरीके से गुरु पुष्य नक्षत्र में शुभ मुहूर्त में अपामार्ग नामक पौधे की जड़ को आप ले लें। इस जड़ को एक फिटकरी के टुकड़े एवं काले कोयले के टुकड़े के साथ काले वस्त्र में बांध करके उससे वाहन के चारों ओर घुमाते हुए सात चक्कर आपको लगाना चाहिए। इसके पश्चात इस पोटली को वाहन में कहीं भी रख दें। ऐसा करने से वाहन दुर्घटना से सुरक्षित रहता है और दुरात्माओं से भी सुरक्षित रहता है। किसी भी तरह की दुर्घटना मार्ग में फिर नहीं होती, उससे आपको सुरक्षा प्राप्त होती है। दसवां उपाय यह है कि एक पान के पत्ते पर थोड़ी सी फिटकरी और सिंदूर बांध करके बुधवार की सुबह या शाम को पीपल के पेड़ के नीचे किसी बड़े पत्थर से आप दबा दें। यह कार्य तीन बुधवार लगातार करेंगे तो कर्ज मुक्ति का रास्ता आपके लिए बनने लग जाएगा। इसी तरीके से कुछ और फिटकरी के अलावा कुछ और सामान्य उपाय भी हैं। व्यापार में लाभ के लिए यदि आपका बिजनेस ठीक नहीं चल रहा और आपको लगता है कि उसे किसी की नजर लग गई है तो जो उपाय बताने जा रहा हूं ये आपके लिए बहुत ही लाभकारी सिद्ध हो सकता है। इसके लिए आपको अमावस्या या शनिवार को सुबह एक नींबू लेना है और उसके चार टुकड़े करने। इसके बाद थोड़ी सी पीली सरसों, 21 काली मिर्च और सात लौंग लेकर के अपने बिजनेस वाले स्थान पर आप कहीं भी रख दें। फिर शाम के वक्त इन सभी चीजों को काले कपड़े में बांध करके किसी सूखे कुएं में आप इसको डाल दें जिसमें जल ना हो। हर महीने इस उपाय को करने से व्यापार पर लगी नजर और सभी तरह की बाधाएं दूर होती हैं और आपका व्यापार चलने लग जाता है। मनोकामना की पूर्ति के लिए हल्दी की सात साबुत गांठें, सात गुड़ की डली और एक रुपए का सिक्का ले लीजिए। इन तीनों चीजों को गुरुवार को पीले कपड़े में बांध करके रेलवे लाइन के पार आपको फेंक आना चाहिए। जब आप इसे फेंक रहे हो तब अपनी उस इच्छा को बोलें जिसकी पूर्ति लगातार आपके प्रयास के बाद भी नहीं हो पा रही है और उस काम में बार-बार बाधा आ जाती हो। ऐसा करने से बिना किसी बाधा के आपकी मनोकामना पूर्ण हो जाएगी।
जरूरी कार्य पर जाते समय क्या उपाय करें? घर से किसी कार्य के लिए निकलते समय पहले विपरीत दिशा में चार कदम जाएं, इसके बाद कार्य पर चले जाएं। ऐसा करने से आपका व्यापार अवश्य ही बनता है। घर में सुख शांति के लिए एक छोटा सा उपाय बताता हूं, उसको भी ध्यान से सुनिए। परिवार में सुख शांति और समृद्धि चाहते हैं तो प्रतिदिन प्रथम रोटी के चार बराबर भाग करें और इन चारों भागों को एक एक करके क्रमशः एक गाय को, दूसरा काले कुत्ते को, तीसरा कौवे को और चौथा चौराहे पर रखना चाहिए। ऐसा करने से घर में सुख शांति और समृद्धि बनी रहती है। व्यापार में फंसे हुए धन की वापसी के लिए क्या उपाय करें, ये जो उपाय बता रहा हूं इसको बहुत ध्यान से सुनिएगा। व्यापार में धन अन्य लोगों के पास फंस गया हो और वो देने में आनाकानी करते हो तो ये उपाय आपको करना चाहिए। शुक्ल पक्ष की किसी भी अष्टमी को रुई धुनने वाले से थोड़ी सी रुई लेकर के उसकी चार बातियां बना करके मंदिर में रख लें। रात को एक चारमुखी दीपक में सरसों का तेल डाल करके उसमें चारों बातियां लगा दें और जला करके किसी चौराहे पर रख दें। वापस आने से पहले किसी नुकीली चीज से अपनी उंगली से थोड़ा सा खून निकाल करके उस दीपक में डाल दें। ऐसा करते समय जिस व्यक्ति से पैसे लेने हो उसका नाम तीन बार आपको लेना चाहिए। फिर आप घर वापस आ जाएं। ध्यान रखें, वापस आते समय रास्ते में आपको कहीं रुकना नहीं है। घर आकर के रोटी में गुड़ रख करके गाय को आप खिला दें। रुका हुआ धन मिलने के रास्ते बनने लग जाएंगे और जल्दी ही आपको आपके धन की प्राप्ति हो जाएगी। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि शास्त्र से जुड़ी हुई बातें, ज्ञान की बातें जो आपको हमारे YouTube channel से प्राप्त होती है वह निश्चित ही पसंद आती होगी। आप सभी से बार-बार आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर जरूर करें। आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो, मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा YouTube channel Astro Vastu Remedies. Namo Narayan.